लकडी का चोखट के बारे में सुना था लेकिन ये डवलूपीसी चोखट है क्या और अभी के समय में बहुत सारे लोग डवलूपीसी चोखट में जा रहे हैं ऐसा क्यों भाई क्योंकि लकडी का चोखट में एक समय ऐसा आता है न उसमें जो है गून लग जाता है अब यह ग उसको खाते खाते पुरा घुल लगा देगा पुरा खा लेगा किसी दिन ऐसे दर्वाजा खोलिएगा ना दर्वाजा आपका हाथ में आ जाएगा तो इसलिए हम यहां पर आपको रेफर करेंगे डबलूपीसी का और साथ ही साथ अगर लकड़ी में पानी भी लग गया तो जातर आप लोग क्या देखते होंगे कि बरसाथ के मौसम में चाय ठंड के मौसम में आपका दर्वाजा ना तो खुलेगा ना तो लगेगा लेकिन यह डबलूपीसी में यह नहीं हो गया मौस्चर फिड़ी और वाटरपूफ है अब यहां पर हम जानते हैं भाई यह डबलूपीसी दोर फ्रेम है क्या और अगलर हम लगाते हैं तो यह यह डोर फ्रेम का कितना कौश्ट परिए हैं तौ सबसे पहले हम यहां जान लेते हैं क्य के बारे में WPC आपका हो गया उड़ रहेगा उड़ प्लास्टिक का कंपो जीट उड़ प्लास्टिक कंपो जीट इसी का हो गया WPC यह प्योर उड़ नहीं है और यहां पर यह क्या रहेगा इसका मॉइस्टर ठीट कभी भी एक नहीं करेगा और भी साथ ही अगर आप इसको फिक्स करें गया है तो यहां पर आप सब कुछ काम कर लेजिए अप कोलम का भी प्लास्टर कर दीजिए दिवाल का भी प्लास्टर कर देजिए कोई दिग्कत नहीं है आप कॉलम को तोरने की भी जहनजट नहीं है ज्यान दिजेगा अराम से ज कृमखें मनके आएगा आपका चोखेट शोखें करना देंगा और उसको बस क्या कर लेना है ड्रिल तीन जगह ड्रिल करके इसको लगा देना है ड्रिल करना है एंकर फासनर लगाना डिल करना एंकर फासनर लगाना कोई सुने ठीक है यह आपका अराम से चोखट फिक्स हो गया यह क्लिए कोलम बहुत लूब परिशान हो जाते हैं कि मेरा ठेकदार कोलम तोर दिया कोलम तोर दिया मैं इसमें कोई दिक्कत नहीं चोखट लगा उसको यह चीज़ तो हो गया अब हम बात कर लेते हैं कि अब इंडिया में जो है इसका कोश्ट क्या परेगा अगर हम कोश्ट की बात कर लेते हैं कोश्ट में आपका रेट जो है परेगा मार्केट में अलग-अलग साइज का आता है अपका अगर लेकर चले हम इसका साइज पहले हम रेट को छोड़िए पहले साइज की बात कर लेते हैं क्या क्या साइज आएगा साइज इसका तीन इनची इन्टु दो इनची का आता है चार इनची इन टू पाइंट five इनची का आता है इसमें पंच इनची इंटू 2.5 इंची का आता है छे इंची इंटू 2.5 इंची का आता है यह अलग-अलग डिफ्रेंट साइज का आपको मिल जाएगा अब यहां पर रेट और यह रेट जो शुरू होगा 110 रुप्या पर फिट से ले करके आपको 175 रुप्या पर फिट तक जाएगा यहां तक तो किलियर है यह विदाओड जियेश्टी है अगर आप यहां पर जियेश्टी के साथ लेंगे यह आपको पर जाएगा 130 रुप्या से ले करके 130 रुप्या पर फिट से ले करके आपको 202 रुप्या नमसम पर फिट आपको आजाएगा अब एक का कितना परेगा अब स्टेंडर्ड साइज हम लोग का दर डूर फ्रेम को क्या राप्टा जाण दीजेगा कुछ इस तरीके से रहेगा आपका इस डूर फ्रेम का साइज आपका साथ फिट हाइट रहेगा साथ फिट हाइट रहेगा और यह सारे तीन फिट आपका जह है तीन फिट छे इंची आपका चौराई रहा उसके साब से जोर लेंगा हम कितना पड़ गया साथ फिट प्लस साथ फिट प्लस तीन फिट छे इंची अब हम इसको कल्कुलेट कर लेते हैं ज़रा ध्यान दीजेगा कि यह आजा जा दूस्तों 17 फिट 6 इंची आपको 17 फिट 6 इंची हो गया तो 17 फिट 6 इंची हम ले सकते हैं 17.5 फिट इंची हम यहां पर रिट लेका चलते हैं आपका एक 180 रुप्या के साब से विट दी जेस्ट के साथ 180 रुप्या कर दूए तो कितना आ गया दोस्तों यह तो यह आपका एक सो रहा सरी 17.5 इंटू एक सो असी तीन हजार कि एक सो पचास रुप्या ठीक है अब यह जो है ऐसे रनिंग फिट में आएगा ठीक है अब इसको फिक्सिंग अगर फिक्सिंग करवाएं गया है फ्रेम को फिक्स करने का और लगाने का कास कोस्ट लेवर कोस्ट कि लेवर कोस्ट मिला लेजिए आप इस आप पर मिला करके विछ लेवर कोस्ट आपका जो है पर जाएगा तीन हजार पांच सो रुपया अगर आप बरा साइज कर लेगें तो आपका 210 पर एगा सबसे छोटा साइज तो तीन हजार पांच सो रुपया तक में आपका आजाएगा अगर चार हजार जो है प्लस क्रोस कर जाएगा यह आप ध्यान में लेकर चलिए तो यह था दोस्तों कि अगर आप दोर फ्रेम लगा रहें हैं डवनुपीसी का क्या कोस्ट पढ़ेगा उम्मीद करते हैं दोस् को जहाँ लाइक कीजिए सेर की जो कमेंट कीजिए और खास करके हमारे चैनल वाकर सब्सक्राइब कर देजिए क्योंकि जैसे ही आप अपर चले सब्सक्राइब करें उसके बगले बहला कर नमने सब प्लिक कर देएगा उससे बेनिफिट बसी होता जब जब सीवी सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन में देखेगा वीडियो पर देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों